So hey guys, welcome back to another new blog. हमारे ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस ब्लॉग को शुरू करते हैं। सबसे पहले मेरे साथ बोलिए गणपति बप्पा मोरया और मंगल मूर्ति मोरया। तो भाई साहब आज ऐसी बात है, आज हम लोग जा रहे हैं lalbaugcharaja यानी मन्नत का राजा जिसको बोलते हैं, उनके दर्शन करने। अब समझो भाई जा रहे हैं, प्लानिंग बन गया है तो समझो उनका बुलावा आया है, क्योंकि वहाँ पे जाना और दर्शन करके आना मतलब इतना आसान तो नहीं है, क्योंकि पिछले तीन चार साल से मैं भी जा रहा हूँ वहाँ पे, तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि वो कहते हैं ना मंजिल से ज़्यादा मज़ा सफ़र का है। तो वो जो सफ़र होने वाला है हमारे तुम्हारे और बापा के बीच में इस वीडियो के माध्यम से, तो उसको पूरा देखिएगा। आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और कमेंट में गणपति बप्पा मोरया ज़रूर लिखिएगा। चलिए अब आपको लेके चलते सीधा लाल बाग। तो हाँ जी भाई, जैसे ही मैं वहाँ पे मतलब लाल बाग परेल जो बोलते हैं उस जगह पे जैसे ही एंटर हुआ तो मुझे लगा दिन संडे का है और सेकंड डे ये दूसरा दिन है, तो कुछ ज़्यादा भीड़ होगी नहीं, क्योंकि लोगों के घरों में भी भगवान जी की स्थापना करी जाती है, जैसे डेढ़ दिन, अढ़ाई दिन और पाँच दिन का कुछ रहता है, तो वो भी विसर्जन होता है। तो मुझे लगता है वो सब होने के बाद ज़्यादा भीड़ होगी, लेकिन ये नहीं सोचा था कि सेकंड डे है और बाद में ध्यान आया यार अरे हाँ आज तो संडे करके। तो भीड़ तो भाई नॉर्मल सी बात है, क्योंकि ऑफिस, कॉलेज, स्कूल सब कुछ तो बंद है। तो हज़ारों लाखों की भीड़ को देखते हुए एक टक मैं ऐसे ही देखता रहा। फिर अब वापस तो जाना नहीं है करके, दर्शन कैसे भी करना है, बस बापा ने बुलाया हम चले आए और दर्शन करना है मतलब करना है। तो आप देखिए बापा के पंडाल का गेट तो देखिए, आप देखिए ये सिनेमैटिक शॉट्स के माध्यम से। बारी थी लाइन में लगने की। पिछले दो तीन साल से मैं जहाँ मतलब जो गेट है उसके तकरीबन आधा किलोमीटर, अगर आप गए होंगे तो आपको पता होगा, चिंचपोकली राजा यानी चिंतामणि, ये जो बापा उनका जो एंट्रेंस गेट है ना यहाँ पे, वहाँ से लाइन शुरू हो जाती थी, उसके लेफ्ट साइड से, अपोजिट साइड से कह लो, वहाँ से lalbaugcharaja की नॉर्मल जो मुख दर्शन होता है वहाँ से लोग लाइन में लगते थे। तो हम लोग सोचे कि मेरे साथ और भी लोग थे तो वहाँ से दर्शन कर लेंगे, वहाँ से लाइन में लग के। इतना तो कंफर्म था कि चार पाँच घंटे लगेंगे, लेकिन ये नहीं पता था कि वहाँ से हम लोग को पीछे डेढ़ दो किलोमीटर और जाना है, वहाँ से लाइन की शुरुआत होगी।
तो ये तो बहुत शॉकिंग मोमेंट था, मतलब यार दूसरे दिन और ऐसी बात, करे तो करे क्या, वापस तो आना नहीं, कुछ भी करना है, बापा के दर्शन करना है तो करना है। अंदर ये मतलब पूरी तरह से भरा हुआ था, चाहे कुछ भी हो जाए, भले शाम हो जाए, फ़र्क नहीं पड़ता है, दर्शन करना है मतलब दर्शन करना है, मतलब बापा की एक झलक लेनी है तो लेनी है, बस उनके आशीर्वाद लेना है। फिर गए धीरे धीरे, फिर धीरे धीरे हमारा सफ़र शुरू हो गया। आप खुद ही देखिए ये वीडियोस, ये लोगों की भक्ति और ये चहल पहल देखते रहिए। मेन पंडाल जो बना होता है जहाँ पे बहुत सारे बैनर्स वगैरह लगे रहते हैं, मतलब वहाँ पे समझो सुकून रहता है, वहाँ पे पंखे वगैरह सब कुछ रहता है और वहाँ पे आप अच्छे से मतलब खड़े हो सकते हैं। मतलब यूँ ऐसे छोटी छोटी पतली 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 गलियाँ बनाई रहती ताकि वो जो इतनी भीड़ है, इतने श्रद्धालु हैं, उनको कंट्रोल किया जा सके, एक साथ ना जा पाए। तकरीबन वहाँ भी दो ढाई घंटे बिताने के बाद अब वक्त हो चुका था बापा के और करीब जाने का और बापा का आशीर्वाद प्राप्त करने का। तो उसके बाद आप खुद ही देखिए ये दृश्य और अपने शब्दों में बयां करिए और बताइए कि कैसा लग रहा है। मैं तो नहीं बता सकता कि आप खुद वहाँ रहेंगे तो अच्छे से बता पाएंगे, या फिर आप देख लीजिए खुद से और बताइए हमको कि आपको कैसा लग रहा है।
आपने देखा। और हाँ एक बात, ये जो आप अगल बगल में सब दुकानें देख रहे हैं ना, ये एक लाल बाग मार्केट है, आपको तो पता ही होगा, सबको पता है, मैं ये बताने वाला कोई कुछ नया नहीं हूँ, सबको पता है, ठीक है। तो ये जब दुकान है ना, ये मतलब सेक्रीफाइस कर देते हैं दस दिन के लिए, कुछ नहीं चाहिए इनको, बस बापा का आशीर्वाद चाहिए, बाकी तो जो बापा दे रहे हैं वो तो दे रहे हैं, बस दस दिन इनके नाम से बंद, जो होगा देख देखा जाएगा। मतलब वो धरती पर लाने वाले वही हैं और सब कुछ करने वाले भी वही हैं, इसलिए जितने दिन भी बापा का यहाँ पे आगमन है, यहाँ पर रह रहे हैं, तब तक उनकी सेवा करें और बाकी सब भक्तों का मतलब आदर से सम्मान से उनको दर्शन कराने के लिए उनको मतलब एक हेल्प किया जाए। तो लोग यहाँ के जो रहवासी हैं, लोकल लोग, उनको तो भाई सबसे पहले दिल से शुक्रिया जो इतना सब कुछ अच्छे से मैनेज करते सब कुछ। कभी यहाँ छोटी मोटी गड़बड़ी होती है, जैसे उसमें कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, जैसे हमारी उनकी, तो इस बीच में थोड़ा कहा सुनी हो जाती है। बाकी सब कुछ परफेक्ट है, सब लोग अच्छे से आते, दर्शन करके चले जाते हैं। और भाई सैल्यूट है उन माताओं को, बहनों को जो भाई इतने इतने घंटे बच्चे लोग भी लाइन में लग के दर्शन करते हैं बापा के, सच में यार।
गणपति बाप्पा मंगल मूर्ति।
कामना पुरविता महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत मुझा विनायका तू, दैवत मुझा विनायका तू। हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन।
तो आपने दर्शन कर लिया होगा और एक बार सिनेमेटिक शॉट आपको पंडाल का दिखा देता हूँ कि पंडाल कैसा लग रहा है। आपने कमेंट जरूर बताएं और वीडियो को शेयर करना जरूर।
सकल जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता।
आपसे एक बार अपना दोस्त का काफ़ी प्यारा लग रहा है। लाइक करना ना भूलें।
महाद्वार नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू। हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, तू आधीश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर। हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन। हे गजानन विनायका, हे गजानन विनायका, हे गजानन विनायका, हे गजानन। हे सुख करता तू दुःख हर्ता बाप्पा विनायका, हे गजवंदन पार्वती नंदन बाप्पा विनायका, सर्वजनांचे प्रिय दैवत बाप्पा विनायका, महाद्वार या नगरीचा तू राजा विनायका।
हमारी टीम आज शूटिंग कर रही है, और भी एक वीडियो आती है और आशा
राजा विनायका तू राजा विनायका, राजा विनायका तू राजा विनायका।
पूरा बोर्ड लिखा हुआ है। हमारे इनके लिए भी एक लाइक करना, जिनकी फ़ोटो यहाँ पे लगा दी है, ये हमारे साथ में थे, काफ़ी अच्छा लगा हमको, साथ में दर्शन किया हमको।
हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे।
तो thank you all, आपकी पूरी टीम को धन्यवाद। गणपति बप्पा मोरिया। और ऐसे ही सब पर आशीर्वाद बनाए रखें। और वीडियो में गलती हुई होगी तो उसके लिए सॉरी। सो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय।